तो स्वागत है आप सबका Movie updates के एक और नए फ्रेश वीडियो में। आज बहुत सारी न्यूज़ है, स्पेशली बाहर गांव से बहुत सारी है, लोकल की भी कुछ कुछ न्यूज़ है। तो पहले न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले एक बार जय श्री राम बोल दीजिए, क्योंकि अगली न्यूज़ हनुमान जी के बारे में ही है। इस बार हनुमान जी आपको दो दो जगह दर्शन देंगे, वो भी जनवरी के मंथ में। पहले तो वो थिएटर में आने वाली, इसका मतलब ये है कि हनुमान फिल्म का ट्रेलर आ चुका है, जो ऑफकोर्स काफी ज्यादा अच्छा है। जो एक्सपेक्टेशन थी ना मेरी, उससे जरा डाउन है, लेकिन कोई बात नहीं, अभी शुरुआत हो रही है। प्रशांत वर्मा जो इसके डायरेक्टर है, वो एक पूरा सुपर हीरो का यूनिवर्स तैयार कर रहे हैं, जिसकी एक सेकंड फिल्म का भी अनाउंसमेंट हो चुका है। उसका भी एक टीजर आया था जिसका नाम था अधीरा। शुरुआती मूवीज है, वीएफएक्स अप डाउन होगा, चलता है, कंटेंट में दम होना चाहिए, पब्लिक सपोर्ट करेगी। अगली जो जगह है वो है ओटीटी की जगह, जहां हनुमान जी दर्शन देने वाले हैं। इसका मतलब यह है कि लेजेंड ऑफ हनुमान की सीजन थ्री का ट्रेलर आ चुका है, जो बहुत ही जबरदस्त है। ये सीरीज मुझको बहुत ही ज्यादा पसंद है। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं ना, तो उनको डेफिनेटली सीरीज को दिखाना, क्योंकि इस सीरीज में जिस तरीके से कैरेक्टर्स को दिखाया गया है, उनको जो डायलॉग्स दिए गए हैं, हर एक डायलॉग ना एक कोट के बराबर है, हर एक लाइन से आप कुछ सीखते हो। बहुत ही खूबसूरत है, डेफिनेटली देखना। सीजन टू तक जहाँ तक मुझको ध्यान है, राम सेतु का निर्माण कर लिया गया था, अब लंका के ऊपर चढ़ाई करनी है, उसकी कहानी आपको सीजन थ्री में देखने को मिलने वाली है। लेटेस्ट मूवीज की बात कर लेते हैं। डंकी, सलार, मतलब महीने भर से इसके हैशटैग ट्विटर पर चल रहे थे और दोनों ही फिल्मों को मैंने देख लिया है, दोनों के रिव्यूज मैंने अपलोड कर दिए। अगर आपने मेरे उन रिव्यूज को नहीं देखा है तो आई बटन में लिंक है, डेफिनेटली उसको आप चेकआउट कर सकते हो। कलेक्शंस की बात करें तो डंकी ने जहां पहले दिन मात्र संतावन करोड़ कलेक्शन किया है, जो काफी ज्यादा कम है। अगर शाहरुख की इस साल की रिलीज हुई कुछ फिल्मों को देखें, जवान और पठान को, जो कलेक्शन उसके आए थे डे वन के अकॉर्डिंग टू बॉलीवुड, उसके मुकाबले तो कलेक्शन काफी ज्यादा कम है। नेट कलेक्शन की बात करें तो डंकी ने पहले दिन इंडिया में नेट कलेक्शन तीस करोड़ के आसपास का किया है, फिर भी वो कम है। दूसरी ओर सलार की बात करें तो भाई सलार ने तो पहले दिन ना फिनोमिनल नंबर बॉक्स ऑफिस के ऊपर लाए हैं। एक सौ अठहत्तर करोड़ का ग्रॉस वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया है सलार ने, जो सच में अनबिलीवेबल नंबर है। मूवीज की जहां तक बात है, डंकी बहुत ही एवरेज फिल्म है। राजकुमार यानी कि वो फिल्म लगती ही नहीं है, मतलब ह्यूमर के नाम पर कुछ भी नहीं था मूवी, बचकाने जोक्स चल रहे थे और भाई डायलॉग बाजी तो ऐसी ऐसी थी ना कि इसको देखकर आपको हंसी ज्यादा आएगी। दूसरी ओर सलार की बात करें तो सलार एक मास मसाला एक्शन फिल्म है। सलार को आप तभी देखना जब आप prabhas को पसंद करते हो, एक्शन को पसंद करते हो, वरना ये फिल्म भी आपको पसंद नहीं आने वाली। बाकी दोनों के ही रिव्यू मैंने अपलोड कर दिए, उसको देखने के बाद आप डिसाइड करना कि आपके लिए बेहतर मूवी कौन सी होगी। अगली news actually actually shocking news Marvel की तरफ से आ रही है, जो मार्वल फैंस को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जोनाथन मेजर जो मार्वल में कैंग का रोल प्ले करते हैं, अब वो आगे आपको शायद ना देखने को मिले, नहीं उनको कुछ हुआ नहीं है। एक्चुअली उनके ऊपर कोर्ट केस चल रहा था जो उनकी गर्लफ्रेंड ने फाइल किया था हैरेसमेंट के ऊपर। अब कोर्ट ने जोनाथन मेजर के खिलाफ अपना डिसीजन दे दिया है, जिसके कारण अब मार्वल उनसे अपने सारे संबंध कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिए हैं। और जो avengers की नई फिल्म आने वाली थी Avengers the Kang dynasty, उसको भी अब रीटाइटल करके रिलीज किया जाएगा, जिसको फिलहाल तो टाइटल दिया गया है avengers फाइव।
अगली न्यूज़, अगली डरावनी न्यूज़ हॉलीवुड की तरफ से आ रही है। और जब भी हॉलीवुड की हॉरर मूवीज़ का जिक्र होता है ना, मेरे दिमाग में केवल दो ही नाम आते हैं। सबसे पहला नाम जो आता है वो है सैम राइमी का और दूसरा आता है जेम्स वॉन का। जेम्स वॉन का आपको तो मालूम ही होगा कि कॉन्जरिंग यूनिवर्स की जो फिल्में हैं ना, वो जेम्स वॉन की ही देन है। दूसरा सैम राइमी की बात करें तो 1980 के आसपास जो इविल डेड की मूवीज आती थी ना, वो सैम राइमी ने ही बनाई थी और बहुत ही ज़बरदस्त थी। ये दो हॉरर के लेजेंड किसी एक फिल्म में साथ में टीम अप करने वाले हैं, जिस फिल्म का नाम होने वाला है द बर्डन। और जब दो हॉलीवुड के हॉरर के लेजेंड साथ में आएंगे तो क्या भूतियापा होगा, आपको बताने की जरूरत नहीं है। तो हॉरर फैन खुश हो जाओ। सुपर मारियो ब्रोज और फाइव नाइट्स एट फ्रेडीज को नॉमिनेट किया गया है हॉलीवुड हैंडल अवार्ड्स में बेस्ट अडेप्टेशन के लिए। दोनों ही फिल्म के रिव्यू मैंने कर लिए हैं, के लिंक आपको मालूम है कहाँ मिल जाएंगे। मेरी तरफ से तो ये अवार्ड मिलना चाहिए सुपर मारियो ब्रोज को, क्योंकि सुपर मारियो ब्रोज भाई एक नॉस्टैल्जिया था, मतलब पुरानी यादें ताज़ा हो गई थी और मूवी बहुत ज़बरदस्त थी। अगली न्यूज़ लोकल की तरफ से आ रही है, जहां पे विद्युत जामवाल, नोरा फतेही की फिल्म क्रैक का टीजर आ चुका है। और भाई इसको देखने के बाद आप एक ही चीज़ बोलने वाले हो कि ये होता है टीजर। ये मूवी एक सर्वाइवल ड्रामा होने वाली है। साफ साफ बताओ तो स्क्विड गेम वाला केस है कि अगर आपको जीना है तो जीतना पड़ेगा। और इस फिल्म की टैगलाइन भी यही है और बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही एक्शन पैक्ड ट्रेलर इसका ये टीजर है। तो अगर आपने नहीं देखा तो डेफिनेटली देखो भाई, मज़ा आ जाएगा। विद्युत जामवाल ऐसा है जो एक्शन कोई नहीं कर सकता बॉलीवुड में, ये बात तो तय है। बंदा बहुत ही फिट है, बहुत ही नेचुरल एक्शन करता है, खुद के दम पर करता है। और नोरा फतेही भी फिल्म में है, तो जिनको जो देखना है वो नोरा जी दिखाई देगी। बाकी टीजर एक नंबर है। अगली न्यूज़ मार्वल की तरफ से आ रही है, जहां मार्वल की तरफ से कोई ऑफिशियल तो नहीं हुआ है, लेकिन जो रूमर्स है वो मैं आपको बता देता हूं कि यंग avengers की मूवी मार्वल के अंदर डेवलपमेंट स्टेज में आ चुकी है, जहां पे आपको हाल ही में दिखे केट बिशप और मिस मार्वल जैसे नए यंग avengers आपको मूवी में देखने को मिलने वाले हैं। अब पब्लिक इनको कितना पसंद करती है ये तो वक्त ही बताएगा, क्योंकि हम जैसे लोग तो पुराने avengers के नॉस्टैल्जिया से ही निकल नहीं पाए हैं। Black widow. अगली न्यूज़ क्रिस इवांस और ड्वेन जॉनसन की फिल्म रेड वन से आ रही है, जहां इसकी रिलीज डेट को फाइनलाइज कर दिया गया है 15 नवंबर 2024 को, यानी कि अभी ऑलमोस्ट एक साल बचा हुआ है इस मूवी की रिलीज के लिए, जो थिएटर में आने वाली है। और इन दोनों डुओ को देखना एक साथ, मैं काफी एक्साइटेड हूं इन दोनों को देखने के लिए। और इसके डिजिटल राइट्स भी ऑलरेडी सेल कर दिए गए हैं, अमेजॉन प्राइम पर ये मूवी आएगी थिएटर्स के बाद। ऋतिक रोशन और दीपिका पादुकोण की फिल्म फाइटर का एक और गाना, एक्चुअली एक और फालतू गाना रिलीज हो चुका है, क्योंकि इसका पहला गाना जो था ना शेर खुल गए, वो भी महा फालतू था। मुझको लगता नहीं फाइटर इस फिल्म से ना कोई ढंग का गाना आने वाला है। ये जो नया गाना है ना, देखो इसका नाम भूल गया मैं, इश्क जैसा कुछ, हाँ यही नाम था उस गाने का, और बहुत फालतू गाना है। मैं गाने से फील ही गायब है। मतलब इनको लगता है कि ना गाने में हॉटनेस डाल दो। स्पेशली दीपिका को एक बात बोलने वाला हूँ मैं कि ना लोग शादी के बाद ना थोड़े सुधर जाते हैं, लेकिन इनका तो उल्टा ही हो गया, ये और भी ज्यादा बिगड़ चुकी है।
बात तो सही है।
Kingdom of the Planet of the Apes के डायरेक्टर ने ये एक ऐसा इच्छा जाहिर की है कि वो एक ट्रिलॉजी बना सकते हैं इसकी। ये जो नई मूवी आ रही है इसका पिछले कुछ मूवीज से कोई लेना देना नहीं है, उसके बाद की कहानी आपको इसमें देखने के लिए मिलने वाली है। बाकी इसकी जो पिछली ट्रिलॉजी थी वो काफ़ी दमदार थी, काफ़ी ज़बरदस्त थी, तो अगर आपने इसको नहीं देखा तो डेफिनेटली उसको आप देख सकते हो। बाकी ये मूवी अगर चल जाती है तो हाँ, इसकी भी ट्रिलॉजी की पॉसिबिलिटीज़ हैं।
एको फिल्म से कुछ नए पोस्टर्स आए हैं, 9 जनवरी को ये डिज्नी हॉटस्टार पर स्ट्रीम करने वाली है, जिसको किसी को फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन मार्वल का प्रोजेक्ट है, जो मार्वल के कट्टर फैन है वो तो इसको देखेंगे ही। आज के वीडियो में हॉलीवुड की न्यूज़ बहुत ज़्यादा है। ये भी न्यूज़ हॉलीवुड की तरफ से आ रही है। Zack Synder की जो फिल्म थी रिबेल मून, जो नेटफ्लिक्स के ऊपर आई थी इसी मंथ आई थिंक 15 दिसंबर को, वो दो भाग में आने वाली थी। पहले पार्ट को जो, जो एज यूजुअल क्रिटिक्स ने बहुत ही खराब रेटिंग दी थी, पर पब्लिक ने उसको पसंद किया था। अब इसके सेकंड पार्ट का भी एक ट्रेलर आ चुका है जो सीधा अप्रैल में आने वाली है ये मूवी नेटफ्लिक्स के ऊपर ही। तो अगर आपको पहला पार्ट पसंद आया था, आपने देख लिया है, तो आप इसका ट्रेलर देख सकते हो। तो इस वीडियो का अंत मार्वल और डीसी की न्यूज़ से करते हैं। पहले मार्वल की बात कर लेते हैं। रायन गॉसलिंग को मार्वल ने अप्रोच किया है एक अननोन रोल के लिए। कोई भी अनाउंसमेंट नहीं हुई है, लेकिन हाँ अप्रोच किया, ये बात तो होता है। काफ़ी अच्छे एक्टर है, उनको मार्वल में देखना अच्छा लगेगा। देखते हैं आगे क्या न्यूज़ आती है। बाकी हाँ अच्छी न्यूज़ है ये। डीसी की तरफ से न्यूज़ आ रही है कि फाइनली डीसी 10 सालों के बाद उनका जो Dceu है वो खत्म हो चुका है। एक्वामैन रिलीज हुई है और अब Dceu पूरी तरीके से खत्म हो चुका है। अब डीसी की मूवीज जेम्स गन जो यूनिवर्स तैयार कर रहे हैं उसके तहत आपको देखने को मिलने वाली है। पता नहीं मार्वल शुरू होके खत्म भी हो गया, यानी कि उसने अपने आपको बड़ा भी बना लिया, बर्बाद भी कर लिया, लेकिन डीसी अभी भी वहीं का वही, उनकी शुरुआत ही चल रही है। अब देखते हैं जेम्स गन से उम्मीद कर सकते हैं कि वो डीसी को स्टैब्लिश कर दे एक प्रॉपर तरीके से। बाकी जैसा इतिहास डीसी का रहा है, मुश्किल तो होगी थोड़ी। तो यही थे आज के अपडेट्स। मैं मान के चल रहा हूं कि आप पूरी तरीके से मूवीज को लेकर अप टू डेट हो चुके होंगे। बाकी और भी अगर कुछ डिटेल में आपको जानना है तो कमेंट बॉक्स में आप मुझको बता सकते हो। लेटेस्ट मूवीज के लिए आई बटन को चेक जरूर करना। बाय।